नमस्कार दोस्तों, आज हम ग्राम पुरदा में हैं, जहाँ पे किसान भाई मोहित जी ने धान में यूज़ किया है सेकेंड टाइम। आइए हम उनसे जानते हैं उनके अनुभव के बारे में।
मोर नाम मोहित कुमार पटेल, ग्राम पुरदा, तहसील बोरी,
जिला?
जिला दुर्ग, छत्तीसगढ़ के रवि
जी। तो आपने ये दूसरे सीज़न में डाला ना सर?
जी।
ठीक। तो आपको इससे क्या क्या फ़र्क महसूस हुआ?
ये यूरिया खातू कचरा कम लगे है।
जी।
मात्र एक बार डीएपी डाले हो दस किलो।
कितना किलो? ओके, उसके बाद यूरिया आपने डाला होगा?
यूरिया यूज़ और नहीं डाले हो।
एक भी किलो यूरिया नहीं डाला?
एक भी किलो नहीं डाले।
क्या बात है। चलिए ठीक है।
डीएपी के साथ में मल्टीप्लायर एक बार डीएपी के साथ में एक बार बस।
मल्टीप्लायर आपने कितना डाला है? डीएपी जब 10 किलो डाले थे तब एक बार मल्टीप्लायर डाला एक किलो बस।
एक बार एक किलो।
उसके बाद मल्टीप्लायर का ना तो आपने ज़मीन से दिया है ना स्प्रे किया है।
नहीं नहीं।
शानदार। और आपने इसमें कोई कीटनाशक का छिड़काव किया है क्या?
कीटनाशक लास्ट में अभी बाली आए के बाद डाले हो।
हाँ। जी जी। फंगस ना आए उसके लिए।
फंगस के
चलिए ठीक है। तो फ़िलहाल आपके यहाँ फंगस नहीं है ना?
नहीं है।
चलिए ठीक है। थोड़ा बाली दिखा देंगे सर। आप बाली भी देख सकते हैं और पत्ते भी देख सकते हैं। इसमें अपने को ये दिख रहा है कि फ़िलहाल इसमें कोई बीमारी नहीं है। ये अंदाज़ा कितना दिन लगेगा सर अभी कटाई के लिए, कितने दिन की फसल है उसके हिसाब से?
कटाई के लिए तो अभी एक महीना लग जाएगा।
जय, ठीक। तो आप देख सकते हैं दोस्तों आ, कि ये जो फसल है ये अभी कटाई के लिए सिर्फ एक महीना बाकी है और इसमें खाली दस किलो यूरिया डाला हुआ है। ए सॉरी दस के दस किलो डीएपी डाला हुआ है और एक किलो मल्टीप्लायर डाला हुआ है।
डीएपी।
तो ये जो आप रिजल्ट देख रहे हैं मल्टीप्लायर का, उससे आप समझ सकते हैं कि मल्टीप्लायर कितना पावरफुल प्रोडक्ट है। तो मोहित जी, आप मल्टीप्लायर से संतुष्ट हैं?
जी।
ठीक। और क्या आपकी ये प्लानिंग है कि अगले बार जब आप धान लगाएंगे तो इसमें रासायनिक खाद बिल्कुल जीरो हो जाएगा?
हाँ हाँ पीछे आगे में डालना नहीं पड़ेगा इसमें रासायनिक खाद
जी जी जी। तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने लास्ट ईयर जो डाला था मल्टीप्लायर तीन किलो डाले थे ना सर?
तीन किलो।
हाँ, लास्ट ईयर तीन किलो डाले थे, इस बार एक ही किलो डाले हैं। और अगले बार से जैसा ये बता रहे हैं कि इनका रासायनिक खाद टोटल बंद हो जाएगा, तो उससे आप मल्टीप्लायर के पावर को समझ सकते हैं। और हरापन और हाइट वगैरह तो आप आप लोग देख ही रहे हैं इसका कितना अच्छा है करके। ठीक है मित्रों।